नमस्कार प्रिय दर्शकों, हाजिर हूं मैं आज ज्योतिष से संबंधित जिस सूत्र को मैं आपको बताने जा रहा हूं, बस यूं समझ लीजिए कि जब आप हजार दो हजार जन्म कुंडलियों का अध्ययन करेंगे और अध्ययन के साथ रिसर्च भी करेंगे, तब जाकर के आपको ये सूत्र कहीं ना कहीं समझ में आएगा। क्योंकि आप मेरे दर्शक हैं और मैं सदैव आपसे अपने ज्योतिषीय सूत्र ही केवल नहीं साझा करता, वरन उन रिसर्चों को भी मैं हमेशा से कहा करता हूं कि हमारी इतनी क्षमता नहीं है कि हम रिसर्च कर सकें। हमारे महर्षियों ने हमें इतना प्रदान किया हुआ है कि बस हम उन्हें ही आत्मसात कर लें तो हम बहुत कुछ जान जाएंगे। प्रिय दर्शकों, ये कलयुग है। निसंदेह ज्योतिष वेद का नेत्र है। फलतः कई बार महर्षि पाराशर के वो सिद्धांत जो मनुष्यों के लिए बनाए गए हैं, वो कई बार मनुष्यों पर घटित होता नहीं दिखता। जन्म कुंडली अपने आप में कितना गहरा सागर है, ये तब पता चलता है जब आप किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली का अध्ययन कर रहे हों। आप जिन सिद्धांतों को, जिन सूत्रों को जानते हैं, और कई बार जातक उन सिद्धांतों और सूत्रों से बिल्कुल पृथक अपने जीवन की स्थिति बताता है, तो आपको भी समझ में एक बार नहीं आता कि हम जिन सूत्रों को पढ़े हैं, महर्षि पाराशर के जिन सिद्धांतों को हमने जाना है, ये जातक उससे बिल्कुल अलग कैसे कह रहा है। एक उदाहरण के तौर पर देखिए कि मेष लग्न की कुंडली का आप अध्ययन कर रहे हो, जहां देवगुरु बृहस्पति भाग्येश होकर के बली अवस्था में हो, और ऐसा जातक कहता है कि जब मेरे जीवन काल में देवगुरु बृहस्पति की दशा आई तो मैं सबसे ज्यादा कष्ट में आ गया।
वहीं कोई जातक आपके सिद्धांत के बिल्कुल, आपके सिद्धांत नहीं, पराशरीय सिद्धांत के बिल्कुल विरुद्ध जाकर के कहता है कि मारकेश की दशा में वो अपने जीवन काल का सबसे श्रेष्ठ समय देखा है, यही दशा इसके जीवन की सर्वश्रेष्ठ दशा थी। साढ़े साती वैसे तो निर्विवाद रूप से कष्टदायी होती है, ये सिद्ध है, पर यह भी निर्विवाद रूप से सत्य है, सिद्ध है कि सबको साढ़े साती एक समान ही कष्ट नहीं पहुंचाती, बल्कि साढ़े साती का समय बहुत से जातकों के लिए बेहद श्रेष्ठ और सफलता प्रदायक होता है। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली में जिस ग्रह की दशा हो, उस ग्रह से जो ग्रह अंतर्दशा में हो, यदि दशानाथ से अंतर्दशानाथ नम, नवम और पंचम का संबंध बना रहे हों, केंद्र का संबंध बना रहे हों, चाहे वो दशानाथ के शत्रु ही क्यों न हो, वो अपना अच्छा प्रभाव देते हैं या कम से कम वो बुरा प्रभाव तो नहीं ही देते हैं, ये आप जानते हैं। अगर आप मेरे दर्शक हैं तो इतना तो आपको पता है। वहीं दशानाथ से जब अंतर्दशानाथ छठे, आठवें, बारहवें के संबंध में होते हैं तो चाहे मित्र ग्रह ही क्यों न हो, उनका प्रभाव औसत हो जाता है और शत्रु ग्रह हो तो उनका प्रभाव, दुष्प्रभाव बहुत ज्यादा बढ़ जाता है, वो जातक को कष्ट प्रदान करने लगते हैं। यानी ऐसी अवस्था यदि जन्म कुंडली में हो तो कारक ग्रह भी अपनी दशा और अपनी अंतर्दशा का कोई बहुत श्रेष्ठ प्रभाव नहीं देता, उसका भी प्रभाव न्यून हो जाता है। प्रिय दर्शकों, पर जब आपके सम्मुख बैठा जातक जिसकी आप जन्म कुंडली को देख रहे हो या स्वयं आप, जब आप ये कहते हैं कि दशानाथ से नवम पंचम वाले ग्रह के अंतर में उन्हें कोई विशेष लाभ नहीं हुआ बल्कि कष्ट हुआ, तो ये महर्षि पराशर के सिद्धांत के बिल्कुल विपरीत चला जाता है। और वहीं वो जातक जब कहता है कि जो कुंडली में षडाष्टक योग में बैठे हैं, जिनको आप खराब कह रहे हैं, उन्हीं की अंतर्दशा मेरे लिए बेहद श्रेष्ठ हुई। अच्छा, यहां मैं ये नहीं कहना चाहता कि सामने बैठा जातक आपसे झूठ बोल रहा है, कोई झूठ नहीं, ये समझने का विषय है। जब वो कहता है कि षडाष्टक योग वाले ग्रह की दशा में ही मैंने खूब धन कमाया, तो मन में एक बार को संशय तो अवश्य ही उत्पन्न हो जाता है कि मैं जिस सिद्धांत को जानता हूं, जिन सूत्रों को जानता हूं, कहीं वो गलत तो नहीं। प्रिय दर्शकों, ऐसी ही समस्या आई हमारी एक दर्शिका के साथ। ये प्रोफेशनल ज्योतिषी हैं, उन्होंने, वो मुझसे मेरे कार्यक्रमों से बहुत दिनों से जुड़ी हुई हैं, लगातार मेरे कार्यक्रम देखती रही हैं। जब इन्हीं सूत्रों को वो किसी व्यक्ति की जन्म कुंडली पर घटा रही थी और सामने बैठा व्यक्ति, जैसा मैंने बताया, कि वो इन सिद्धांतों को कहीं ना कहीं खंडन कर रहा था। तब उन्होंने मुझे वो कुंडली दिखाई और मुझसे पूछा कि ये ऐसा कैसे हुआ, आप बताइए, क्या मैं गलत सूत्र का इस्तेमाल कर रही हूं? प्रिय दर्शकों, असल में देखा जाए तो सही सिद्धांत वही है जो मैंने आपको बताया, महर्षि पाराशर के द्वारा बताए जो सिद्धांत हैं। जैसा मैंने कहा कि जन्म कुंडली में कई बार ऐसा देखने में आता है कि जिनके लिए हम जिन दशाओं को कई बार आपसे कहा जाता है कि ये दशा आपके जीवन काल की सर्वश्रेष्ठतम दशा होगी और वो दशा आपके लिए सिद्ध नहीं होती श्रेष्ठ। हालांकि इसके पीछे और भी बहुत सारे तर्क हैं, जैसे जिस ग्रह को आपकी कुंडली के लिए सर्वाधिक श्रेष्ठतम दशा बताई गई, अभी कल ही किसी की कुंडली का अध्ययन कर रहा था, उनके लिए जिन ग्रह की दशा को सर्वाधिक श्रेष्ठ बताया गया था वो उसमें और बर्बाद हो गए। कारण क्योंकि नवमांश नहीं देखा गया, नवमांश में वो ग्रह नीच स्थिति में था। प्रिय दर्शकों, बहुत से कारण हैं, लेकिन आज हमारा जो प्रश्न है वो इससे संबंधित है कि कई दशानाथ और अंतरदशानाथ का प्रभाव कैसे देखा जाता है। दशानाथ और अंतरदशानाथ के प्रभाव को देखने का बिल्कुल सही तरीका यही है कि जन्म कुंडली में दशानाथ से अंतरदशानाथ यदि नवम पंचम के संबंध में हो तो अत्यंत श्रेष्ठ, केंद्र के संबंध में हो तो भी बहुत अच्छा, लेकिन छठे आठवें बारहवें विशेष करके षडाष्टक छह और आठ को बहुत अच्छा नहीं माना गया है। ये खराब और कष्ट देने वाला होता है। यहां तक कि दशानाथ और अंतरदशानाथ, अगर दशानाथ लग्नेश हैं और भाग्येश अंतरदशानाथ, लेकिन दोनों कुंडली में षडाष्टक योग में बैठे हुए हैं, तब भी सूत्र तो ये हुआ ना कि लग्नेश की दशा में भाग्येश का अंतर या भाग्येश की दशा में लग्नेश का अंतर, लेकिन संबंध दोनों का यदि षडाष्टक योग का है तो ये अपना सर्वश्रेष्ठतम फल जातक को प्रदान नहीं कर सकेंगे। यही सही सिद्धांत है। जबकि जो ग्रह षडाष्टक योग में है, जो नवम पंचम में है वो श्रेष्ठ, जो षडाष्टक में है वो चाहे मित्र भी हो अपना श्रेष्ठ फल नहीं दे सकेंगे। सही सिद्धांत यही है। परंतु कब कब ऐसी स्थिति उत्पन्न हो जाती है जब षडाष्टक योग वाले ग्रह अंतर्दशा में आकर के जातक को विशेष लाभ प्रदान करते हैं और ऐसा जातक तो कहता है कि मैं जब इसी षडाष्टक योग जिसको आप खराब करें इसी में मैंने सबसे बढ़िया पैसा कमाया है। वो झूठ नहीं बोल रहा, वो सत्य बोल रहा है। प्रिय दर्शकों, सबसे पहले आप इस सूत्र को ध्यान में रखिए कि जब आप जन्म कुंडली का अध्ययन कर रहे हैं तो इसमें हमेशा राशिफल में या बाकी भी आपको सूत्र बताता रहता हूं। अब क्या होता है कि सभी सूत्र और सिद्धांत एक साथ तो नहीं बताए जाते, तो अगर सभी सूत्रों और सिद्धांतों को आप ध्यान से सुनते रहेंगे तब तो चीजें आपको समझ में आएंगी, अन्यथा फिसल जाएंगे। मैं बात किसी प्रोफेशनल ज्योतिषी ज्योतिषी का या किसी का नहीं कर रहा हूं, मैं खुद की भी कर रहा हूं। ध्यान से सुनिए और समझिए। प्रिय दर्शकों, शुभ ग्रह कुंडली में जब बली अवस्था में होते हैं, यानी कोई ऐसी कुंडली आपके पास हो, अब सुनिएगा सारा सूत्र अब ध्यान से समझा रहा हूं। जब जन्म कुंडली में शुभ ग्रह का प्रभाव बहुतायत हो, यानी शुभ ग्रह सबसे ज्यादा बली अवस्था में हो, बलवत्ता हो, तो ऐसा जातक सहज भाग्य का भोगी बनता है। अर्थात ऐसे जातक को उसके भाग्य का प्रबल सुख प्राप्त होता है और उसे जीवन काल में भाग्य के सहारे ही सब कुछ प्राप्त हो जाता है। और वहीं जन्म कुंडली में जब पापग्रह बलाबल के साथ हो तो ऐसा जातक कर्मवादी, संघर्ष प्रिय और संघर्ष से ही सफलता प्राप्त करने वाला बनता है। अब आप जब किसी जन्म कुंडली का अध्ययन कर रहे हैं तो सबसे पहले इस सिद्धांत को ध्यान में रखिए कि जो कुंडली आपके सम्मुख है, ये जिस जातक की है, ये शुभ ग्रह के प्रभाव में है या पापग्रह के प्रभाव में। अब देखिए कि ये जातक किस गण का है। मैं हमेशा से कहता रहा हूं कि मनुष्य गण वो है जो परिस्थिति के विरुद्ध जाने की जगह धारा के साथ बहना पसंद करता है। देवगण वो है जो परिस्थितियों को देखता और समझता है। अगर जरूरत है कि धारा के विरुद्ध जाया जाए तो वो जा सकता है, नहीं जाया जाए तो वो हथियार डालता है। राक्षस गण बिल्कुल अलग होता है। राक्षस गण के लोग मूलतः देखा जाए तो उनकी मूल प्रवृत्ति धारा के विरुद्ध जाने की होती है। अब यहां रुकिए, ज्योतिष में हर एक पॉइंट अपने आप में बड़ा मायने रखता है। आपका जो वर्ण है वो भी बहुत महत्व रखता है। अब एक उदाहरण से समझिए। आप मान लीजिए कि क्षत्रिय वर्ण के हैं और आपकी जन्म कुंडली में पापग्रह की बलवत्ता है, तब आप मान लीजिए कि ब्राह्मण वर्ण के हैं, आपकी कुंडली में शुभ ग्रह की बलवत्ता है, तब मैं बाकी के वैश्य और शूद्र को छोड़ देता हूं, उनको भी इन्हीं में कैलकुलेट किया जाएगा। अब जरा समझिए प्रिय दर्शकों, अब इस सूत्र को समझने के लिए अब और हम थोड़ा सा आगे बढ़ते हैं। एक बात तय जानिए, जब आपने ये जान लिया कि जन्म कुंडली किस गण की है और किस वर्ण की है, किस ग्रह की बलवत्ता अधिक है, शुभ ग्रह अधिक बली है या पापग्रह, अब आप ये देखिए कि इस जातक को कौन सी चीज ज्यादा सूट करेगी। अब मान लीजिए कि कोई ब्राह्मण वर्ण का है, शुभ ग्रह की बलवत्ता है उसकी कुंडली में, तब उसके जीवन काल में नवम पंचम वाला जब संबंध दशा अंतर्दशा का आएगा तो वही उसके लिए सर्वश्रेष्ठ समय होगा उसके लिए। अच्छा, यहां एक और बात बताना चाहता हूं, यहां थोड़ा कंफ्यूजन हो सकता है।
ऐसा नहीं है कि मनुष्यगण का जो व्यक्ति है उसके लिए षडाष्टक योग वाला या राक्षस गण का जो व्यक्ति है उसके लिए नवम पंचम वाला हमेशा खराब होगा। कई बार मैंने ऐसा देखा, एक मनुष्यगण के व्यक्ति की कल्पना कैसी होती है, बेहद शांत, लेकिन क्या मनुष्यगण के लोग अगर लग्न से पापग्रह का संबंध हो, लग्न से मंगल का संबंध हो, लग्न से सूर्य का संबंध हो, द्वितीय भाव से मंगल का संबंध, राहु का संबंध हो, तो क्या ऐसी, ऐसा मनुष्यगण का जातक कड़वा वाणी बोलने वाला क्रोधी प्रवृत्ति का नहीं हो सकता, महत्वाकांक्षी? याद रखिए, पापग्रह जातक को महत्वाकांक्षी बनाते हैं, तो महत्वाकांक्षी नहीं होगा। वहीं यदि जातक राक्षस गण का है लेकिन शुभ ग्रह का प्रभाव उसकी कुंडली में बहुत आयत है, देवगुरु बृहस्पति का लग्न से संबंध है, लग्नगत चंद्रमा पर देवगुरु बृहस्पति की दृष्टि पड़ रही है, तो ऐसा जातक राक्षस गण होकर के भी एकदम से मैंने जो सिद्धांत बताया कि एकदम धारा के विरुद्ध जाना, ये उसके स्वभाव में नहीं होगा, तो यहां गलती हो जाएगी। यानी आपको सदैव अपनी आंखें खुली रखनी होंगी इन बातों को समझने के लिए। अब हमने जाना कि जन्म कुंडली में हमने वर्ण को समझ लिया, गण को समझ लिया। प्रिय दर्शकों, जन्म कुंडली केवल और केवल खेल तत्व का है, सारा खेल ही तत्व का है। अब मान लीजिए कि किसी की जन्म कुंडली में कोई जातक क्षत्रिय वर्ण का है, पापक ग्रह की बलवत्ता है, और उसके जीवन काल में जब किसी षडाष्टक योग वाले ग्रह की दशा अंतर्दशा आएगी, पापक ग्रह का प्रभाव उसके लग्न से ज्यादा है, तो ऐसा जातक विशेष धन अर्जित करेगा। जब जातक ने कहा कि मैंने खूब धन कमाया, आज के समय में क्या कोई ये प्रश्न भी पूछता है या क्या कोई ये भी कहता है कि shastri जी या ज्योतिषी जी ये वो समय था जब मैंने खूब साधना की? कोई नहीं कहता। तो ये वेद का नेत्र है, परंतु लोग चूंकि सिद्धांत तो वेद के नेत्र के आधार पर बताए गए हैं, जातक के आध्यात्मिक सुख के दृष्टिकोण से, परंतु आज मानव क्या ढूंढ रहा है कि मैंने कब धन खूब कमाया वो मेरे जीवन काल का श्रेष्ठ समय होगा, जब मैंने घर गाड़ी बंगला अर्जित किया वो मेरे जीवन काल का श्रेष्ठ समय होगा। तो वहां पर यह सिद्धांत कई बार फेलियर हो जाता है। अब वैसे में भी जातक मान लीजिए ब्राह्मण वर्ण का है, वैश्य वर्ण का है, और ऐसी अवस्था में जबकि उसकी कुंडली में शुभ ग्रह का की बलवत्ता ज्यादा है, और जब उसकी कुंडली में जब नवम पंचम योग वाले ग्रह की दशा अंतर्दशा आएगी तो घर गाड़ी बंगला कमाएगा। वो कहेगा मेरे लिए तो बहुत बहुत बढ़िया समय था, मैं बड़ा सुखी जीवन जिया। लेकिन वो व्यक्ति जो क्षत्रिय वर्ण का है, राक्षस गण से प्रभावित है, पापग्रह का संबंध उसकी कुंडली में लग्न से ज्यादा है, वो उसको भाग्य से जब भी याद रखिएगा, निसंदेह कई बार भाग्य से इतना मिलता है कि इंसान को उसकी कल्पना से अधिक मिल जाता है। लेकिन ऐसी स्थिति वाले जातक जो पापग्रह के पूर्ण प्रभाव में हो वो कहेंगे नहीं, मेरा इतने से नहीं होगा, मुझे तो और चाहिए। एक उदाहरण से देखिए, आज एक व्यक्ति एक सरकारी नौकरी में बहुत अच्छे पद पर है, इतने अच्छे पद पर कि उस नौकरी को पाने के लिए लोग मर रहे हैं, लेकिन कह रहे हैं नहीं, मेरा मन इससे नहीं भरता, मैं तो आईएएस अधिकारी बनूंगा तभी मानूंगा। अगर देखा जाए तो वो जितना अर्जित कर रहा है उसमें भी उसका जीवन मजे से कट सकता है, लेकिन उसकी महत्वाकांक्षा समाप्त नहीं हो रही। ये सारा खेल महत्वाकांक्षा का है। अब जिनकी कुंडली में इस कदर महत्वाकांक्षा होगी, यानी कहीं ना कहीं उनकी चाहत होगी, राक्षस गण की स्थिति है, ये मनुष्य पर भी लागू होगी यदि पाप प्रभाव लग्न पर ज्यादा है, तो ऐसी अवस्था में जातक किसी भी तरह से पाने के लिए प्रयत्नशील होगा। तो जब पाने के लिए प्रयत्नशील होगा तो वो साढ़े साती, वो षडाष्टक योग, भाई पाने के लिए वो क्या पाने के लिए प्रयत्नशील हो रहा है? धन। धन पाने के लिए कोई बहुत जरूरी नहीं कि उसको मन एकाग्र करना पड़ता हो। परमात्मा को पाने के लिए, परम तत्व को पाने के लिए मन एकाग्र करना है। धन को पाने के लिए कर्म करना है, पुरुषार्थ करना है, और उसमें मन की जितनी एकाग्रता चाहिए वो जातक अर्जित कर ही रहा है, कर लेगा। फलतः वो कहता है कि जब षडाष्टक योग वाला समय था मेरे जीवन काल में, यही वो समय था जहां मैंने खूब धन अर्जित किया, खूब अच्छा किया। लेकिन जब उसके जीवन काल में नवम के गुरु की दशा चल रही थी तो निसंदेह वो उस दौरान पूजा पाठ शांति से जीवन व्यतीत कर रहा होगा, लेकिन वो उसको इसलिए अच्छा नहीं लगा क्योंकि उसको अधिक से अधिक उसकी महत्वाकांक्षा चाहत है। यहां एक बात आपको और बताना चाहता हूं। अब यहां पर मैंने अभी अभी एक बात कही आपको कि सारा खेल ही तत्व का है। हम पंच तत्वों से प्रभावित हैं और इन्हीं पांच तत्वों को ये ग्रह दर्शाते हैं, क्षितिजल पावक गगन समीरा, बस यही खेल है सारा। अब प्रिय दर्शकों ये जान लीजिए कि आपको ये नहीं देखना कि मकर लग्न की कुंडली है तो शनिदेव के, मैंने जब पाप प्रभाव वाली बात कही है तो वो जो कुंडली कर्क लग्न की होगी वो भी पाप प्रभाव वाली हो सकती है। मान लीजिए कर्क लग्न की कुंडली है, लग्न में शनि है, लग्नगत शनि पर राहु की दृष्टि है, या पाप प्रभाव और भी बाकी जगहों पर है, कुंडली के छठे आठवें बारहवें भाव, छठवें त्रिखडाय तीन छह ग्यारह भाव से पापग्रह का संबंध बन रहा है, तो कर्क लग्न होकर के भी, जो कि कहता है कि मूलतः ऐसे लग्न है कर्क, वृश्चिक और मीन, जो मूल रूप से धार्मिक लग्न है, केवल और केवल श्रद्धा वाले या साधना वाले लग्न हैं, लेकिन वो भी कहीं ना कहीं ऐसा जातक प्रयत्न करने लगेगा, खूब अर्जित करने के लिए प्रयत्न करने लगेगा। तो आप आजमाइए, ये सिद्धांत गलत गलत नहीं है, ये सूत्र गलत नहीं है। नवम पंचम वाले ही ग्रह दशा अंतर्दशा में अच्छा फल देते हैं, लेकिन जिनको षडाष्टक योग वाले, जिनको साढ़े साती विशेष लाभ दे रही है, जिनकी कुंडली में विष योग है, गुरु चांडाल योग है, अंगारक योग है, वो अगर विशेष, तो वो सभी ऐसे लोग होंगे कहीं ना कहीं उनकी कुंडली में लग्न से पाप प्रभाव अधिक जुड़ा हुआ होगा। तो वहीं ऐसे जातकों के जीवन में महत्वाकांक्षा, वो उनके वर्ण को देख करके पता चलेगा कि वो किस वर्ण के हैं, तो उनकी महत्वाकांक्षा से ये सिद्ध होगा।
ऐसा करता हूं आज ये जो सिद्धांत आपने सुना किसी और के कारण ही आपको ये समझने को मिला, लेकिन याद रखिए जब आप बहुत सारी कुंडलियों का अध्ययन करेंगे तब जाकर के सिद्धांत को समझ पाएंगे कि ये ग्रह काम कैसे कर रहे हैं। आशा करता हूं मेरे दर्शक होने के चलते आपको ये सिद्धांत याद रहेगा और आगे जन्म कुंडली अध्ययन में से आप इस्तेमाल अवश्य कीजिएगा। इजाजत दीजिए, पुनः मुलाकात होगी, तब तक के लिए नमस्कार।